तो जब भी मैं कमेंट्स पढ़ता हूं तो मुझे फिर अगली वीडियो का आइडिया मिल जाता है। तो सबसे ज्यादा सवाल जो पूछा गया साठ सत्तर अस्सी हजार में जो हमारे को gaming लैपटॉप लेना है तो कौन सा best रहेगा। अब सिक्सटी सेवेंटी एटी थाउजेंड वाला बजट है, इससे कम में जो सोच रहे हैं ना gaming लैपटॉप लेना, भाई तुम रहने दो, या तो घर वालों को मनाओ कि पैसे और बढ़ाएं, वरना भाई मत लो, पैसे वेस्ट ही है। वो gaming लैपटॉप नाम का ही होगा, कुछ नहीं होने वाला, वो ओल्ड जनरेशन आएगी। तो आज की वीडियो में साठ से सत्तर के बीच में पांच लैपटॉप कवर किए और सत्तर से अस्सी के बीच में पांच, और अस्सी से ऊपर वाले जो लैपटॉप्स हैं वो इस वीडियो में कवर नहीं करेंगे, वरना वीडियो इतनी लंबी हो जाएगी तुम कहोगे भैया ना मजा नहीं आया। तो वो वाली वीडियो हम फिर कभी प्लान करते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं सिक्सटी टू सेवेंटी के वाला बजट है। तो यहाँ पे हमारा पहला लैपटॉप जो है वो है msi का Bravo Ryzen five fifty six hundred H R X fifty five hundred M, जो कि चार जीबी का ग्राफिक कार्ड होता है, eight GB RAM, one forty four hertz आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये है हमारा सिक्सटी थाउजेंड का। अब ये लैपटॉप है best एट दिस पॉइंट अगर आपको अच्छी प्रोडक्टिविटी वाला सीपीयू चाहिए, Ryzen five fifty six hundred H, ten eighty P की video editing, four K basic video editing, coding programming वाले लोगों को चाहिए वो भी ले सकते हैं। और R X fifty five hundred M चार जीबी ग्राफिक कार्ड है, ऑलमोस्ट सिक्सटीन फिफ्टी जैसी परफॉर्मेंस है, कहीं जगह सिक्सटीन फिफ्टी से अच्छा भी परफॉर्म कर जाता है, तो आप डेफिनेटली इसके लिए जा सकते हो। अब एक मेन सवाल जो तुम्हारे मन में आया होगा, सेम रेट में सेम स्पेसिफिकेशन में एचपी विक्टस भी है। अब एचपी विक्टस इसलिए इंक्लूड नहीं किया क्योंकि gaming लैपटॉप सजेस्ट कर रहे हैं। सिक्सटी हर्ट्ज का लैपटॉप मैं एक भी सजेस्ट नहीं करूंगा वीडियो में, क्योंकि gaming है, कैजुअल आप सी एस गो, वैलोरेंट वगैरह, वॉरजोन वगैरह खेलोगे तो ऑब्वियसली आपको सिक्सटी प्लस फ्रेम्स मिलते हैं, इवन हंड्रेड प्लस फ्रेम्स मिल जाते हैं, तो ऑब्वियसली वन फोर्टी फोर हर्ट्ज और वन ट्वेंटी हर्ट्ज के लैपटॉप इस वीडियो में कवर होंगे। और इस लैपटॉप का रिव्यू कोशिश करूंगा मैं जल्दी लाने की। बाकी इस वीडियो में जितने लैपटॉप है लगभग अस्सी परसेंट के रिव्यू तो है चैनल पे। फिर सेकंड लैपटॉप आता है हमारी लिस्ट में Lenovo IdeaPad Gaming three, ये भी हमारा Ryzen five fifty six hundred H के साथ आएगा, sixteen fifty, eight GB RAM and one twenty hertz panel. और जो स्टोरेज है वो मैं कवर नहीं कर रहा, स्टोरेज आप चेक कर सकते हो, लिंक सब लैपटॉप के डिस्क्रिप्शन में है, कोई एसएसडी के साथ है, कोई एचडीडी के साथ है, कुछ कॉम्बो के साथ है। बात आती है डिस्प्ले की इन लैपटॉप्स की, सबके अंदर आपको वही फोर्टी फाइव परसेंट एनटीएससी वाली, टू फिफ्टी निट्स वाली और बेसिक डिस्प्ले मिलेगी। उसके बाद आ जाता है आपका सबसे सस्ता आरटीएक्स थर्टी फिफ्टी का laptop MSI G F sixty three thin. ये आता है हमारा आई फाइव टेन फाइव हंड्रेड एच, जो कि हमारा सिक्स कोर वाला आई फाइव है। आरटीएक्स थर्टी फिफ्टी आपको इसके अंदर मिलता है चालीस वॉट वाला, क्योंकि ये थिन लैपटॉप है। और ये वाला जो लैपटॉप है ये मास्टरपीस है, इसका मैं रिव्यू कर चुका हूं, आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन और आई कार्ड में। जो इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस और जो इसका प्राइस है, मतलब सिक्सटी सिक्सटी फाइव के बीच में अगर कोई लैपटॉप चाहिए आप डेफिनेटली इसके लिए जा सकते हो आंख बंद करके। अब आता हमारा nitro फाइव, इसमें भी Ryzen five fifty six hundred है, sixteen fifty, eight GB RAM, one forty four मिल जाएगा। और आइडिया पैड से सिक्स थाउजेंड महंगा है, वरना आप अपने छह हजार बचा के आइडिया पैड gaming थ्री के लिए भी जा सकते हो। दोनों की परफॉर्मेंस सेम मिलेगी, स्पेसिफिकेशन सेम है, इवन थर्मल्स भी दोनों लैपटॉप के सेम है। और इस वाले nitro का रिव्यू है चैनल पे, तो वो आप देख सकते हो। उसके बाद आ जाता है हमारा सिक्सटी टू सेवेंटी का लास्ट लैपटॉप, वो है हमारा lenovo legion five, बट ये हमारा करंट जनरेशन वाला नहीं है, ये इकलौता लैपटॉप है जो मैंने प्रीवियस जनरेशन का उठाया, Ryzen five forty six hundred H आता है इसके अंदर, sixteen fifty, eight GB RAM और वन ट्वेंटी हर्ट्ज डिस्प्ले। और जिसको भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज और वन फोर्टी फोर हर्ट्ज में थोड़ा सा भी रहता है ना कंफ्यूजन कि हाँ हम कौन सा ले gaming के हिसाब से कितना डिफरेंस मिलेगा, एक परसेंट भी डिफरेंस नहीं मिलेगा। वन ट्वेंटी हर्ट्ज में और वन फोर्टी फोर हर्ट्ज में आप एक परसेंट भी आप डिफरेंशिएट नहीं कर सकते कि हाँ कौन सा क्या है। और ये वाला लैपटॉप लिस्ट में इसलिए रखा है क्योंकि ये one of the best sixteen fifty performance देता है, प्लस इसके साथ आपको मक्स स्विच भी मिलता है। और मक्स स्विच क्या है इस वीडियो में कवर नहीं करेंगे, काफी सारी वीडियोज हैं और इवन मैंने भी कवर कर रखा है अपनी Lenovo Legion five Pro वाली वीडियो में, तो वो आप चेकआउट कर सकते हो। और हाँ ये लैपटॉप हमारा सिक्सटी सेवन थाउजेंड का है। और ये वीडियो बनाने का स्पेसिफिक रीजन पता है क्या है, अभी सेल आ रही है एंड ऑफ रीजन सेल आपके फेवरेट प्लेटफॉर्म्स वगैरह जैसे फ्लिपकार्ट मिंत्रा वगैरह। और जब आप कोई भी चीज खरीदने वाले हो उसके अंदर आपको बढ़िया सेल में डिस्काउंट तो मिलेगा, उसके ऊपर cashback कमाओ। Cashback छोड़ो, आप AishBack कमाओ। तो इसी AishBack के साथ एक एप्लीकेशन के बारे में बताता हूं आपको, HappyCredit App. ये हमारी cashback एप्लीकेशन है और ये वाली जो हमारी ऐप है ये दूसरी cashback ऐप से डिफरेंट क्यों है, इसके कुछ हाईलाइट पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं। 15 डेज के अंदर कंफर्म्ड cashback आपको मिलेगा। आप अपना ऑर्डर प्लेस करते हो उसके जस्ट 15 दिन बाद आप अपना cashback अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। दूसरी एप्लीकेशन में 30 डेज इवन 35 डेज तक का टाइम होता है। और इस एप्लीकेशन के अंदर अपना cashback आप इंस्टेंटली ट्रैक कर सकते हो। यहाँ आपने ऑर्डर प्लेस किया, वहां आपका cashback शो हो गया। और अगर आप नीचे दिए गए लिंक से साइन अप करोगे तो आपको पांच रुपए का साइन अप बोनस मिलेगा। आप कहोगे भाई पांच रुपए क्या है ये, मतलब वैसे दूसरे एप्लीकेशन में ज्यादा मिलता है। इसका जो पांच रुपए का साइन अप बोनस है ये आप डायरेक्टली अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो, ये अमाउंट डायरेक्टली आपकी है। जबकि दूसरे एप्लीकेशन में क्या होता है कि आपको कुछ शॉपिंग करनी पड़ती है, cashback अर्न करना पड़ता है, फिर एक मिनिमम cashback जनरेट होता है, उसके बाद आप ट्रांसफर कर पाओगे। इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है। तो सेल आ रही है, कुछ भी परचेज करना हो जस्ट आपको इसकी एप्लीकेशन को खोलना है, अपना रिटेलर सर्च आउट करना है, उसके बाद उस रिटेलर से वैसे ही शॉपिंग करो जैसे आप करते हो, buy now proceed to checkout वगैरह सब कुछ। और जब आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा आपका cashback इंस्टेंटली आपके कैश आउट सेक्शन में रिफ्लेक्ट करने लगेगा, जिसको आप डायरेक्टली अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। उसके बाद आपको ऑनलाइन पेमेंट्स करनी हो, UPI करना हो, एटीएम से विड्रॉ करने हो, वो सब आप इस एप्लीकेशन के थ्रू कर सकते हो। तो फिर सोच क्या रहे हो, वैसे भी सेल आ रही है, अपनी लिस्ट बनाओ क्या क्या खरीदना है, महंगा सस्ता जो भी, और आप cashback का AishBack उठाओ। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड करो। अब आता है हमारा अगला सेगमेंट 70K to 80K वाला, जिसकी मैं आपको कॉमन स्पेसिफिकेशन बता देता हूं। आपको RTX 3050 सारे लैपटॉप्स में मिलेगा और एट जीबी रैम आपको कॉमन सारे लैपटॉप में मिलेगी, one forty four hertz slash one twenty hertz आपको सारे लैपटॉप मिलेगा। तो सबसे पहला हमारी लिस्ट में nitro 5, ये आता हमारा आई फाइव इलेवन फोर हंड्रेड एच वाला सिक्स कोर वाला। ये लैपटॉप आप डेफिनेटली बाय कर सकते हो अगर आपका 70000 का बजट है। इसके अंदर आपको 75 वॉट वाला 3050 मिलता है और इसी का ही Ryzen five fifty six hundred H वाला वेरिएंट मैंने रिव्यू कर रखा है, आप वो देख सकते हो, gaming परफॉर्मेंस सेम मिलेगी। और जो दूसरा हमारी लिस्ट पे है वो वही वाला वेरिएंट है Ryzen five fifty six hundred H thirty fifty के साथ। बाकी स्पेसिफिकेशन बता दी मैंने आपको, वो आपको पड़ता है 73000 का। तो अगर आपको Ryzen 5 वाला लेना है तो 3000 एक्स्ट्रा खर्च हो, अगर इंटेल की तरफ जाना है तो आप 3000 बचा सकते हो, 70000 में आ जाएगा। और इन प्रोसेसर्स को अगर हल्का हल्का कंपेयर करना है तो एक वेबसाइट का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, बहुत इजीली आप प्रोसेसर कंपेयर कर सकते हो कुछ इस तरीके से जैसा आपके सामने आ रहे हैं, तो आपको परफॉर्मेंस गैप भी पता चल जाएगा कि इस स्पेसिफिक प्रोसेसर और इस प्रोसेसर में कितना फर्क है, आपकी बाइंग चॉइस इजी हो जाएगी। फिर हमारे अगले दो लैपटॉप में एक साथ कवर कर लेता हूं, A fifteen and F fifteen. A fifteen के अंदर हमारा Ryzen seven forty eight hundred H है जो कि हमारा 8 कोर वाला प्रोसेसर है, और वहीं F15 में हमारा आई फाइव इलेवन फोर हंड्रेड एच है जो हमारा 6 कोर वाला है। ऑब्वियसली हमारा A15 ज्यादा बेटर है इस केस में, क्योंकि ग्राफिक्स कार्ड दोनों में सेम है, रैम दोनों में सेम है और डिस्प्ले भी दोनों में सेम है। तो 3000 एक्स्ट्रा खर्चो, अच्छा प्रोसेसर ले लो, 3000 कम खर्चने, 72000 खर्चने, तो आप F15 के लिए भी जा सकते हो। तो ये दोनों ऑप्शंस भी आप कंसीडर कर सकते हो 70 टू 80 के बजट में। और हाँ, इनके अंदर जो RTX 3050 है वो 75 वॉट वाला। फिर आता हमारी लिस्ट का लास्ट लैपटॉप Dell G15, इसका रिव्यू अभी रिसेंटली किया हमने और इसके अंदर भी आपको Ryzen 5 5600H मिल जाएगा, R T X thirty fifty मिल जाएगा और ये एट जीबी रैम और सिक्सटीन जीबी रैम दोनों में अवेलेबल होते हैं। और इनका जो प्राइस रहता है वो सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड से लेके एट्टी टू थाउज़ेंड तक होता है। तो इसका जो एट जीबी वाला वेरिएंट है ना, वो ज़्यादा सस्ता मिलता है, लाइक सेवेंटी फोर तक भी मिल जाएगा आपको, इवन सेवेंटी फाइव तक। और वही बात है, अगर आप सिक्सटीन वाला लोगे तो एट्टी, एट्टी वन, एट्टी टू का पड़ेगा। और जो एट जीबी हमारी रैम आती है वो फोर थाउज़ेंड अप्रॉक्स आती है। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि एट जीबी रैम वाला लेके उसमें रैम अपग्रेड करवा लेना। और जो इसके अंदर आरटीएक्स थर्टी फिफ्टी है वो नाइनटी वॉट वाला है, तो one of the best gaming performance ये आपको देगा। इसका भी रिव्यू है चैनल पे, अगर आपको देखना तो आप चेकआउट कर सकते हो। और फिर एक मैंने बोनस लैपटॉप भी ऐड कर लिया, क्योंकि सारे चार जीबी ग्राफिक्स कार्ड वाले लैपटॉप हैं। एक थर्टी सिक्सटी वाला लैपटॉप भी ऐड कर लिया, उसके लिए आपको बजट सात हजार ऊपर करना पड़ेगा, अस्सी से एट्टी सेवन थाउज़ेंड का है हमारा M S I G F sixty five thin. इसके अंदर हमारे को आई फाइव टेन फाइव हंड्रेड है जो कि छह कोर वाला है, और R T X thirty sixty मिलेगा सेवेंटी फाइव वॉट वाला, सिक्सटीन जीबी रैम आपको इसके अंदर मिलती है और वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की डिस्प्ले। और इसी लैपटॉप का आई सेवन वाला वेरिएंट मैंने अभी रिव्यू किया है। gaming परफॉर्मेंस दोनों की आपको सेम मिलेगी। आई सेवन वो भी छह कोर वाला है, ये वाला भी छह कोर वाला है। मैंने उस वीडियो में भी कहा था कि आप इस वाले को लो क्योंकि दोनों के सीपीयू में ज्यादा परफॉर्मेंस गैप नहीं है। तो यही थे सारे लैपटॉप साठ से लेके अस्सी के बीच में। अब आप मेरे से पूछोगे इनमें से कौन सा बेटर है, कौन सा बेटर है इन सारों में से, तो भाई फिर वीडियो बनाने का फायदा नहीं है। ये सारे ही बढ़िया है, सारे पॉइंट्स मैंने इजीली कवर कर दिए। आपको जस्ट इनके डेडिकेटेड रिव्यू देखने हैं, लुक्स देखनी है, परफॉर्मेंस थोड़ी बहुत देख लेनी है, थर्मल्स वगैरह, आपको इजीली पता चल जाएगा कि आपके लिए कौन सा बना हुआ है। तो डिस्क्रिप्शन में सारे लैपटॉप्स के लिंक है, बाय करना हो वहां से बाय कर सकते हो, you know थोड़ी बहुत हेल्प हो जाती है चैनल को। और अगर cashback स्लैश AishBack कमाना चाहते हो तो HappyCredit App डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और लाइक मार दो वीडियो को, सब्सक्राइब कर दो चैनल को। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।